हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका चैनल chemist advice में। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको कैप्सूल इवियन 200 mg के बारे में जानकारी देंगे। तो आइए दोस्तों जानते हैं। दोस्तों, इवियन 200 mg capsule 10 गोली की पैकिंग में आती है और इसकी कीमत सोलह रुपए के आसपास रहती है। इस प्रोडक्ट को ई मर्क फार्मास्यूटिकल्स कंपनी द्वारा बनाया जाता है। इवियन कैप्सूल में टोकोफेरोल एसीटेट 200 mg में मिला रहता है। आइए दोस्तों अब जान लेते हैं इवियन 200 mg capsule किन किन तकलीफों के निवारण में किया जाता है। दोस्तों, इस कैप्सूल को अवरुद्ध धमनियों और उक्त रक्तचाप के कारण पैर के दर्द के लिए उपयोग किया जाता है। सीने में दर्द, अचानक दिल का दौरा और कार्डियक अरेस्ट में अरेस्ट में मदद करता है। इसका उपयोग उच्च रक्तचाप और अन्य स्थितियों के उपचार में भी किया जाता है। इस कैप्सूल के उपयोग से बालों का झड़ना भी कम होता है। बालों के लिए इसे आप लगा भी सकते हैं किसी तेल वेल में डालकर या इसे खा भी सकते हैं। यह कैप्सूल स्किन के लिए भी अच्छा है। इसे खाने से स्किन चमकदार और गोरी होती है। इवियान 200 mg capsule vitamin E की कमी के उपचार में मदद करता है, जो दुर्लभ है, लेकिन यह मायोपैथिक और न्यूरोलॉजिकल विकारों के विकास के लिए अग्रणी कोशिका झिल्ली के ऑक्सीडेंट क्षति की ओर जाता है। यह एक वसा में घुलनशील विटामिन है जो मुक्त कणों के साथ प्रतिक्रिया करता है, जो सेल झिल्ली के ऑक्सीडेंट क्षति का कारण है। प्रक्रिया में एक और मुक्त कण के गठन के बिना और मांसपेशियों में ऐंठन और थकान को रोकने में भी मदद करता है। आइए दोस्तों आप जानते हैं इस कैप्सूल के मुख्य लाभों के बारे में। इवियान 200 mg capsule रात में मांसपेशियों की ऐंठन, आंतों में घिसने और फाइब्रोसिस्टिक स्तन रोग के चिकित्सीय प्रबंधन के लिए संकेत किया गया है। मालएब्सॉर्प्शन सिंड्रोम्स में एक आहार पूरक के रूप में में भी संकेत किया गया है। कोरोनरी धमनी के जोखिम को कम करने में यह उपयोगी है। पुरुष बांझपन में विटामिन ई पूरकता भी फायदेमंद हो सकती है। अस्पष्टता और जीवन शक्ति में सुधार करने के लिए विटामिन ई का उपयोग किया जा सकता है। दोस्तों, इवियन 200 mg को प्रतिदिन एक कैप्सूल या डॉक्टर की सलाह के अनुसार लेना चाहिए। आइए दोस्तों अब जान लेते हैं विटामिन ई यानी इवियन 200 mg के बारे में, प्रिकॉशंस के बारे में। विटामिन ई के लिए असति संवेदनशील में नियंत्रित है। बच्चों की नज़र और पहुंच से इसे बाहर रखें। एक शांत, सूखी और अंधेरी जगह में इसको स्टोरेज करें। तो दोस्तों ये थी जानकारी विटामिन ई यानी इवियन फोर टू हंड्रेड एम के बारे में। जाने से पहले हम आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि अगर आपने हमारे चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बगल में दिए गए बेल आइकन को भी टैप करना ना भूलें। आज।